नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। अब तक आपने चोरी की कई घटनाओं के बारे में सुना होगा। हो सकता है कभी आप भी चोरी की घटना से दो चार हुए होंगे, लेकिन बिहार में चोरों ने ऐसा कारनामा कर दिया जिसने लोगों के होश ही उड़ा दिए हैं। चोरों ने Begusarai में सुरंग बनाकर रेल का इंजन ही चुरा लिया है। पुलिस के मुताबिक Begusarai जिला के Gar Hara यार्ड में एक ट्रेन का इंजन मरम्मत के लिए लाया गया था, जिसे चोर के गिरोह ने चुरा लिया। पुलिस ने बताया कि मुजफ्फरपुर में एक कबाड़ की दुकान से ट्रेन के इंजन के कुछ पुर्जे भी बरामद किए हैं। पुलिस ने बताया कि इस बात का खुलासा तब हुआ जब उन्होंने तीन लोगों को हिरासत में लिया। उनसे मिली जानकारी के मुताबिक उन्होंने मुजफ्फरनगर की प्रभात कॉलोनी स्थित एक कबाड़ के गोदाम में इंजन के पुर्जों को तेरह बोरियों में रखा हुआ था। चोर के इस गिरोह ने एक साथ ट्रेन के इंजन को नहीं चुराया, बल्कि इंजन के पुर्जों को धीरे धीरे करके चुराया। लेकिन इसके लिए बाकायदा चोरों ने एक सुरंग तक बना ली थी, जिसके माध्यम से चोर इंजन के पुर्जों को चुराते थे और बोरी में भर कर ले जाते थे। यहां तक कि इसकी भनक रेलवे को भी नहीं थी। लेकिन इंजन चोरी का ये पहला मामला नहीं है, बल्कि इससे पहले पूर्णिया में भी इसी तरह का एक मामला सामने आया था। पूर्णिया जिले में विंटेज स्टीम रेल इंजन चोरी हो गया था, जहां स्थानीय स्टेशन में सार्वजनिक प्रदर्शन के लिए रखे vintage metre gauge steam engine को बेच दिया गया था। हालांकि जांच के बाद पता चला कि एक रेलवे इंजीनियर ने इसे फर्जीवाड़ा कर बेच दिया था। बिहार में इस तरह की चोरी के और भी कई मामले सामने आ चुके हैं। इससे पहले रोहतास में लोहे का 500 टन वजनी और 45 साल पुराने पुल पर भी चोरों ने हाथ साफ कर दिया था। इसके अलावा चोरों के एक गिरोह ने बिहार के उत्तर पूर्वी अररिया जिले में सीताधार नदी पर एक लोहे के पुल का ताला खोल दिया और पुल के कुछ पुर्जे भी गायब कर दिए। फिलहाल पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। इस पर आपकी क्या राय है, जरूर बताइए कमेंट करके। जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।